देखो, पिछले वीडियो के अंदर हमने ms word में प्रोफेशनल लोगो बनाना सीखा था, जो इस तरह के सर्किल लोगो आपको दिख रहे हैं। इस लोगो को देखते हुए हमने ये लोगो बनाना सीखा था। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि वर्ड में प्रोफेशनल letterhead कैसे बनाते हैं। letterhead वही जिस पे आप अपनी संस्था का नाम लिखते हैं, उसका लोगो होता है और वहाँ पे अगर आपको कोई पत्र भेजना है तब आप भेज पाते हैं। सो, बिना कुछ देर किए चलिए हम यहाँ पे शुरू करते हैं। और अगर कंप्यूटर में आप एक्सपर्ट बनना चाहते हैं हर क्षेत्र में, Word, Excel, PowerPoint, Tally, page maker, Photoshop, Corel Draw, ये जो सारे कोर्स हैं वो हमने इस प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्स के अंदर दिए हैं। 22 प्लस प्रीमियम कोर्सेज हैं, हिंदी भाषा में है, लाइफ टाइम के लिए हैं और बिना इंटरनेट के आप इनको अपने टीवी में, फ़ोन में, कंप्यूटर में चला सकते हो। इस कोर्स पे अभी 80% की छूट चल रही है, ये केवल आपको चौबीस सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, इससे आप हमारी website P C skill dot in पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपको ये कोर्स दिखेगा। एड टू कार्ट आप इसको कर लीजिए और यहाँ पे जो आपको प्राइस दिख रहा है इसमें आप 80% छूट लेने के लिए coupon code P C skill type करिए। इससे जो फीस आपको दिख रही है वो रह जाएगी केवल चौबीस सौ निन्यानवे रुपये। साथ में हमारा कंप्यूटर क्लास भी है, अगर आप बहुत कंप्यूटर चलाते हो तो इसको भी ऐड कर लो और इसके साथ में ये आपको पड़ जाएगा सिर्फ चौंतीस सौ निन्यानवे रुपये का। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे टीम मेंबर मनोज और तरुण से बात कर सकते हैं, उनका नंबर नीचे यहाँ पर मैं दे दे रहा हूँ। और ये जो प्रोडक्ट है इसकी डिलीवरी पूरे भारत में फ्री की जाएगी। अपनी स्क्रीन पे हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारे पास ये देखो, ये जो लोगो है ये हमने बनाना सीखा था। इस लोगो को देखते हुए ये प्रैक्टिस हमने की थी और आपको ये मैंने बताया था कि कैसे हम फोटो के साथ में इस तरह का फोटो वाला लोगो बना सकते हैं। इसका कलर थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया था, तो यदि आप चाहें कि आपको पहले जैसा ही कलर चाहिए तो यहाँ पे पिक्चर फॉर्मेट में जाके हम इसको पहले की तरह ही जो कलरफुल है वो कर देते हैं। तो ये इस तरह का हमारे पास फोटो था। अभी हम जो एग्जाम्पल लेने वाले हैं वो लेने वाले हैं इस लोगों का, यानी राष्ट्रीय शैक्षिक योग्यता एवं प्रशासन संस्थान का एक एग्जाम्पल लेंगे और हम नए पेज पे जाएंगे तो कंट्रोल एंड प्रेस करूंगा और एंटर प्रेस करूंगा तो मैं एक नए पेज पे यहाँ पे आ जाऊंगा और यहीं पे हम letterhead बनाना सीखेंगे। एग्जाम्पल के लिए हम इस लोगो को यहाँ पे लेंगे और ये लोगो ही हम बनाना सीखेंगे सबसे पहले। उसके बाद में हम ये सीखेंगे कि इस लोगो को यूज़ करते हुए यहाँ पे आप अपना लोगो कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखो आप बैकग्राउंड में कोई कलर नहीं है, वाइट है और इस तरह की लाइंस दे रखी हैं। तो सबसे पहले आपको इंसर्ट पे जाना है और यहाँ शेप पे क्लिक करके ये जो शेप है ओरल, इसको सेलेक्ट कर लेना है। शिफ्ट का बटन प्रेस करना है ताकि आपका जो सर्किल है बिल्कुल फिट बने। अब यहाँ पे आप देखो कि बैकग्राउंड में वाइट कलर है और ये जो लाइन है वो इस कलर की है। तो यहाँ पे आपको शेप फॉर्मेट के अंदर, ये आपके रिबन में ही दिख जाएगा, शेप फॉर्मेट के अंदर शेप फिल हम करेंगे और शेप फिल में हम करेंगे पहले वाइट कलर, जिससे ये बैकग्राउंड हमारी वाइट आ जाएगी। उसके बाद शेप आउटलाइन पे हम जाएंगे और यहाँ पे आपको मोर आउटलाइन colors पे क्लिक करना है या फिर ये जो बीच में आपको colors दिख रहे हैं इस पे क्लिक कर देना है। सिमिलर सिमिलर ऐसा ही कलर है यहाँ पे भी।
अभी एक सर्किल इसके बाहर और है, तो आप चाहें तो इसी को डुप्लीकेट कर लें और यहाँ से थोड़ा सा छोटा या बड़ा इसको कर लीजिए। अब मैंने आपको बताया था कि कैसे मिडिल में हम इसे ले जाते हैं, वैसे आप उठा के रखोगे तो जिसको मिडिल में ले जाना बहुत ही मुश्किल है कि बिल्कुल फिक्स चारों तरफ से कर लो। तो दोनों सर्किल को सेलेक्ट करो एंड शेप फॉर्मेट पे चले जाओ, यहाँ पे अलाइन सेंटर पे आप क्लिक करोगे, देखो यहाँ से सेंटर ये ऐसे हो गया एंड ऊपर से और नीचे से सेंटर आप ऐसे कर लोगे। दोनों साइड से जब इसको सेंटर करोगे तो ये ऐसा कुछ आपको दिखाई देने लग जाएगा। मैं एक बार फिर आपको समझा देता हूँ, अगर ये यहाँ भी रखा है और आपको बिल्कुल मिडिल में लेके जाना है तो दोनों शेप्स को सेलेक्ट कर लो साथ में। अब यहाँ पे शेप फॉर्मेट पे अलाइन वाले ऑप्शन पे चले जाओ, यहाँ पे पहले अलाइन सेंटर पे क्लिक करो और उसके बाद पे अलाइन मिडिल पे सेट करो, तो ये यहाँ पे ऐसे बिल्कुल आपके बीचों बीच आ जाएगा। दोनों शेप्स एक दूसरे के चारों तरफ से आ, सेंटर में हो जाएंगी। अभी हमें यही चीज़ लिखनी है या फिर ये लोगो लेके आना है, तो लोगो लेके आना भी बड़ा आसान है। आपको दोबारा से इंसर्ट पे जाना है और यहाँ पे आपको आइकन का ऑप्शन दिखेगा। अगर आपके पास है लोगो पहले से तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप आइकन से भी ले सकते हो। अब आइकन में हम चले जाएंगे और यहाँ पे हम बुक सेलेक्ट करेंगे और बुक से रिलेटेड यहाँ पे बहुत सारे लोगो हैं, तो मुझे लगता है ये वाला लोगो हमारे जो थीम है उस पर फिट बैठेगा, तो हम इस वाले लोगो को या ये वाले को हम ले लेंगे और इंसर्ट कराएंगे। ये लोगो यहाँ पे आ जाएगा। अब इसमें भी सेम आपको बिल्कुल वैसा ही कलर आउटलाइन वाले शेड में जाके भर देना है, तो मैं यहाँ से यही कलर ले लूँगा। तो यहाँ पे देखो शेप फिल आ गया, शेप फिल में आपको ये ऑप्शन दिख जाएगा, या फिर आप यहाँ से सेम ये वाला कलर ले सकते हो। और आउटलाइन अगर आपको करनी है किसी और कलर की तो आप भर सकते हो। देखो इस पर आउटलाइन भी आ जाएगी, तो हमें अभी आउटलाइन तो भरनी नहीं है, तो हम यहाँ पे यही कलर लेंगे। अभी इसकी जो पोजीशन है वो हमें रखनी है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, तो हम यहाँ से वॉप टेक्स्ट पे जाके इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इसको छोटा बड़ा करके इसको इसके बीच में रख देंगे, जैसे ये रखा हुआ है इस तरह से। ठीक है, मैं एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ, आपके पास जो भी लोगो हो आप उसे ले सकते हैं। जैसे पिछले वाले में मैंने पिजन दिखाया था आपको, ये वाला लिया था मैंने, इस, इसी तरह से इस वाले में ये ले रहा हूँ। अब आता है नंबर, ये जो टेक्स्ट हमने लिखा है इसको कैसे लिखना है। सो, इसके लिए आप यहाँ से इंसर्ट के ऑप्शन पे जाइए, यहाँ से वर्ड आर्ट को सेलेक्ट करिए और ये वाला जो ऑप्शन है पहले वाला ब्लैक टेक्स्ट एंड शेडो को क्लिक कर लीजिए। इस पे से शेडो वगैरह हटाने के लिए टेक्स्ट इफेक्ट पे जाइए, यहीं पे मिल जाएगा आपको शेप फॉर्मेट पे, और यहाँ पे शेडो को आप यहाँ से नो शेडो पे क्लिक कर दीजिए, तो जो शेडो है वो हट जाएगी। ठीक है, अभी क्या करना है, अभी हमें ये जो टेक्स्ट है ये लिखना है, तो हम इसे लिख देते हैं। तो यहाँ पे ये जो पूरा टेक्स्ट है ये हमने लिख दिया है। इसका साइज़ अगर बड़ा है तो आप यहाँ से होम पे जाके इस साइज़ को छोटा कर सकते हो अपने जो आपकी शेप है उसके हिसाब से। ठीक है, अब आता है कि इसको हमें कर्व करना है, जैसे ये लिखा हुआ है बिल्कुल वैसे ही हमें यहाँ पे ये जो शेप है वो कर्व करके ले जानी है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दोबारा से शेप फॉर्मेट में जाना है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा टेक्स्ट इफेक्ट का। टेक्स्ट इफेक्ट में आपको ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखो ये ऑप्शन आपको दो मिल जाएंगे।
लेकिन हमको क्या करना है, हमको यही वाला जो आर्च वाला ऑप्शन है ये सेलेक्ट करना है। आर्च वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे एंड ये जो आपका जो बॉक्स है इसको आप स्क्वायर कर लेंगे। मैं बड़ा अच्छा तरीका आपको बता रहा हूँ, स्क्वायर करके आप यहाँ पे जैसे इसके अंदर लिखना है तो यहाँ इसके ऊपर आपकी जो इमेज है जो आपने आइकन बनाया उसके ऊपर रख दीजिए और इसके जो कॉर्नर हैं इसके हिसाब से आप फिट कर लीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो येलो डॉट आपको दिख रही है, इस येलो डॉट से ही हम बहुत सारी चीज़ें अभी यहाँ पे कर पाएंगे। मैं शेप को थोड़ा सा फिट कर लेता हूँ ताकि इसको समझने में आपको कोई दिक्कत ना आए। इस येलो डॉट के हिसाब से हम बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं। अब इस डॉट को आप जैसे जैसे, मैं देखो यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको, मैं इसको बाहर लेके जाता हूँ पहले ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि हम क्या करने वाले हैं। तो हम इसको उठा के यहाँ पे बाहर रख लेंगे। इस येलो डॉट को आप जिस जैसे जैसे ऐसे खींचोगे तो यहाँ पे एक लाइन है जो आपको कंप्लीट होती हुई दिखाई देगी। अगर मैं ऐसे ले जाऊँगा तो ये लाइन ऐसे दिखेगी और ऐसे ले जाऊँगा तो ये लाइन ऐसे दिखेगी। जहाँ ये लाइन कंप्लीट हो जाएगी वहाँ आपका जो टेक्स्ट है वो पूरे सर्किल में इस तरह से घूम जाएगा। आप देखो यहाँ पे ये टेक्स्ट जो है वो पूरे में घूम गया, जैसे ये घुमा हुआ है। अब आपको लग रहा है कि नेशनल मुझे आगे लेना है या इंटरनेशनल मुझे आगे लेना है। मैंने यहाँ पे नेशनल था, मैंने यहाँ इंटरनेशनल लिख दिया है और उसके बीच में यहाँ पे एस्टेरिक और लगा हुआ है। तो स्टार्टिंग पे जाके अगर आपको लग रहा है कि नेशनल ही लेना है, सेम ऐसा ही बनाना है, तो मैं यहाँ पे एन को कैपिटल कर दूंगा और इसके आगे मैं एक एस्टेरिक लगा दूंगा। ठीक है, जैसा यहाँ पे लगा हुआ है। तो मैं एस्टेरिक प्रेस करता हूँ एंड इसको छोड़ देता हूँ। आप देखो एस्टेरिक आ गया। अभी लग रहा है कि एन यहाँ से शुरू हो रहा है, तो आपको क्या करना है, ये सेलेक्ट करना है और इसको थोड़ा सा इस तरह से घुमा देना है। ठीक है, अभी देखो सारे कैपिटल भी हैं, तो आप यहाँ से जाओ अपर केस में इसको कन्वर्ट कर दो तो सारे जो लेटर्स हैं वो कैपिटल हो जाएंगे। थोड़ा सा साइज आपको छोटा करना है, सेम एज आपको बिल्कुल ऐसे ही दिखने लग जाएगा। और टेक्स्ट का जो कलर है वो आप यहाँ से ऐसे करके सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप कलर सेलेक्ट करते हो। तो लगभग लगभग हो चुका है। अब हम इसको उठा के इस सर्किल में यहाँ पे रख देंगे। तो देखो सेम बिल्कुल ऐसे ही आ गया। अभी जैसे ये जो लिखा हुआ है टेक्स्ट, इसको भी आपको ऐसे ही लेना है। तो इसके लिए भी आपको कहाँ जाना है, वर्ड आर्ट पे जाना है, इंसर्ट वाले ऑप्शन पे, और यहाँ से ये वाला जो लेटर है ये सेलेक्ट कर लेना है। इसका शेडो आपको हटा देना है, तो हम टेक्स्ट इफेक्ट पे जाएंगे, शेडो पे जाएंगे और नो शेडो पे क्लिक कर देंगे। अब ये टेक्स्ट लिखेंगे राष्ट्रीय शैक्षिक योजना, तो हम मैं ये टेक्स्ट लिख देता हूँ। तो यहाँ पे ये टेक्स्ट मैंने लिखा है, ये मैंने यूनिकोड में लिखा है, आप जिस भाषा में या जिस फॉन्ट में चाहें उसमें लिख सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसे छोटा कर लेता हूँ। अब हमें ये टेक्स्ट इसके ऊपर लगाना है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको शेप फॉर्मेट पे जाना है एंड यहाँ से टेक्स्ट इफेक्ट पे जाना है और ट्रांसफॉर्म पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी हम आर्च को ही सेलेक्ट करेंगे। colors लेने के लिए हम यहाँ पे होम पे जाएंगे और यही कलर हम सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे यही कलर है। एंड यहाँ से जो आर्च है इसको अपने हिसाब से छोटा या बड़ा बनाएंगे। तो मैं पहले सर्किल में कर लूँगा, तो देखो लगभग लगभग ऐसा ही आ जाएगा। थोड़ा सा बोल्ड और कर लेते हैं, ठीक है। अब इसको उठा के हम यहाँ पे रखेंगे, थोड़ा सा साइज़ बड़ा करेंगे ताकि आपको ये ऐसे दिखने लग जाए। तो मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा इस तरह से मैनेज कर लूँगा।
और यहाँ से जैसे आप इसको पकड़ के खींचेंगे, आर्च को और घुमाएंगे तो जो आपका टेक्स्ट है वो और घूमने लग जाएगा। आपको जितना चाहिए जैसा चाहिए आप अपने हिसाब से उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इस तरह से इसको यहाँ पे यहाँ पे फिट कर दूंगा। तो अब देखो यहाँ पे लोगो तो डिज़ाइन हो गया, लेकिन इस लोगो को हमें एक ग्रुप में भी ज्वाइन कराना है ताकि हम इसको जहाँ चाहें कंप्लीट लोगो को उठा के ले जाके रख सकें। अब वैसे अगर मैं उठाऊंगा तो देखो इसके टुकड़े जो हैं वो अलग-अलग हमने डिज़ाइन किए हैं। तो यहीं पे आप जैसे कोई भी चीज़ सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको शेप फॉर्मेट दिखेगा और यहाँ पे सिलेक्शन पेन दिख जाएगा। यहाँ से हम अलग-अलग चीज़ों को सेलेक्ट कर सकते हैं और जिस अलाइन में रखना चाहें या जिस तरह से रखना चाहें उन्हें रख सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं सबसे ऊपर मेरा टेक्स्ट बॉक्स वन है, उसके नीचे टेक्स्ट बॉक्स टू है, उसके नीचे ग्राफिक है, उसके नीचे ये दोनों जो ओरल्स हैं वो बने हैं। तो हम सबसे पहले जो हमारा सबसे बाहरी टेक्स्ट बॉक्स है उसको नीचे रखेंगे, उसके ऊपर हम दूसरा वाला जो टेक्स्ट बॉक्स है उसको लेके जाएंगे एंड हमारा जो ग्राफिक है वो यहाँ पे दिखेगा, उसके बाद हमारा ये वाला ग्राफिक दिखेगा, उसके बाद ये वाला, इस तरह से ये बड़े से छोटे के क्रम में आ जाएंगे और इनको हम कंट्रोल दबा के एक एक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे इन सभी को सेलेक्ट करेंगे। तो सबसे बाहरी टेक्स्ट बॉक्स को मैं ऐसे सेलेक्ट करूँगा, इसके बाद फिर ये अंदर वाला हो गया, फिर ये शेप हो गई। इसी तरह से हम सारी शेप को एक एक करके सेलेक्ट कर लेंगे। तो जब सारी शेप सेलेक्ट हो जाएंगी तो आपको यहाँ पे ग्रुप का ऑप्शन दिखेगा, हम इस पर क्लिक करेंगे और जो सारी शेप्स हैं हमारी वो एक ग्रुप में आ जाएंगी। अगर कुछ रह जाता है तो आप बाद में भी उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ग्रुप को उठा के आप ऐसे रखेंगे। अब ये मान लीजिए आपके दोनों जो ओरल्स हैं वो रह गए, इनको सेलेक्ट कर लीजिए और फिर लास्ट वाला जो ग्रुप है फिर से यहाँ पे ग्रुप वाला बटन प्रेस करेंगे तो ये सभी ग्रुप हो जाएंगे। तो अब ये एक शेप हो गई हमारी, ठीक है। इसको हम जहाँ चाहें वहाँ उठा के रख सकते हैं। तो देखो इस लोगो को हमने ग्रुप तो करा दिया है। ग्रुप कराने का फ़ायदा ये है कि जो पूरा लोगो है वो हमारे इशारे पर जहाँ भी हम इसको पेज पे ले जाके रखना चाहेंगे वहाँ रख सकते हैं। तो आमतौर पे letterhead के कॉर्नर पे आपने लोगो लगा हुआ देखा होगा। अब इसको थोड़ा सा अगर छोटा करना है तो आप शिफ्ट प्रेस कर लीजिए और थोड़ा सा इसको छोटा कर लीजिए। अगर आपको लगता है फॉन्ट वगैरह इधर उधर जा रहा है तो फॉन्ट को सेलेक्ट करिए और थोड़ा सा छोटा फॉन्ट को अगर आप कर लेंगे तो ये आपके लोगो के हिसाब से फिट भी हो जाएगा। तो अभी यहाँ पे इस तरह का लोगो हमारे पास आ गया है। इसके बाद में आपको यहाँ पे जो फर्म का नाम है वो टाइप करना होता है। तो आपको इसके लिए भी इंसर्ट पे जाना है। यहाँ से वो आप वर्ड आर्ट ले सकते हैं, चाहे जो कुछ भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ से वर्ड आर्ट ले लेता हूँ और इसको इस तरह से मैं ड्रैग करके ले जाऊँगा और यहाँ पे रखूँगा। जैसे पहले मैंने शेडो हटाया था वैसे ही मैं यहाँ से शेडो को रिमूव करूँगा और ये जो टेक्स्ट है इसको यहाँ पे टाइप कर दूंगा। टेक्स्ट टाइप करने के बाद में यहाँ पर मैं टेक्स्ट का जो साइज़ है इसको छोटा कर लूँगा इस तरह से, एंड इसका जो कलर है वो थीम के हिसाब से वही कलर मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। तो सेलेक्ट करूंगा और ये कलर अप्लाई करूंगा तो यही कलर यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपको इंग्लिश में भी नाम देना है तो यहाँ से मैं इसको कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट करूंगा एंड ये जो इंग्लिश वाला पूरा नाम है इसको भी यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। अब चूंकि ये इस तरह का दिखाई दे रहा है तो मैं यहाँ से इसको अपर केस में कन्वर्ट करूँगा और इसका जो साइज़ है उसको छोटा कर दूंगा ताकि इसके बिल्कुल नीचे यहाँ पे आ जाए।
इसके अलावा अगर आपको मोबाइल नंबर या ऐसा कुछ और डिटेल देनी है तो आप इसके नीचे यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पे आपको एक लाइन इंसर्ट करनी होती है तो शेप पे आप जाएंगे, यहाँ पे आप शिफ्ट बटन को प्रेस करेंगे और सीधी लाइन इस तरह से यहाँ पे डाल देंगे। लाइन की मोटाई को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा मोटा डाल दूंगा लाइन को, और जो कलर है वो आप सेम बिल्कुल इसी तरह का दे सकते हैं जो आपने यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे आप देख रहे हो अभी हमने इस संस्था के लिए एक letterhead design किया है। अब यदि आप चाहें तो इस letterhead को पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेव एज पीडीएफ पे आप क्लिक करेंगे या फिर प्रिंट के ऑप्शन पे जाके भी आप पीडीएफ बना सकते हैं। तो प्रिंट पे मैं क्लिक करूँगा। अभी देखो पहले जो लोगो बनाया था वो यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन मुझे सिर्फ इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ से ऑल पेज के बजाय मैं सिर्फ प्रिंट करंट पेज पे क्लिक करूंगा और यहाँ से पेज नंबर टू में डाल दूंगा क्योंकि ये पेज नंबर टू पे था। और यहाँ से मैं एडोब पीडीएफ या माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ को सेलेक्ट करूंगा, ठीक है। और यहाँ से प्रिंट जब मैं करूंगा तो यहाँ पे मुझसे सेव के लिए पूछा जाएगा, तो मैं यहाँ पे कोई भी एक नाम दे देता हूँ। अब यहाँ पे आप देखेंगे जी डेमो पीडीएफ आ गया है। मैं इसको आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास इस संस्था के लिए एक letterhead बनके तैयार हो गया है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैंने लोगो भी बनाना बताया, letterhead कैसे डिज़ाइन करना है ये भी बताया। और अगर आप इसी तरह के वीडियोस और भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को लाइक करिए, नीचे कमेंट करके बताइए। मैं हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।